हेलो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं class twelfth chapter seven exercise seven point three. Question number second है आपका, काफ़ी important questions. Integration sine three x into cos four x d x. सबसे पहले आप करते हैं भी जो बड़ी वैल्यू है एंगल की उसको पहले लिख लेते हैं, cos four x into sine three x d x. और ये आइडेंटिटी बनाना चाहते हैं, इसको हमने टू से मल्टीप्लाई किया है और टू से ही डिवाइड। आइडेंटिटी क्या थी आपके पास में? आइडेंटिटी थी आपके पास टू कोस ए इंटू में साइन बी। बताएंगे क्या आइडेंटिटी होती है, ये इलेवेंथ में पढ़ी हुई है आपने। Sine of A plus B minus sine of A minus B, ये आइडेंटिटी हमने इलेवेंथ में पढ़ी है, उसका यूज करेंगे इसके अंदर। यहाँ ए आपका फोर एक्स रिप्रेजेंट करता है और बी जो है वो थ्री एक्स है। लगाइए आइडेंटिटी को, बताएंगे वन बाय टू इंटीग्रेशन क्या आइडेंटिटी रहेगी, sine of A plus B, क्या है ये आपके पास फोर एक्स, बताएं साथ के साथ प्लस थ्री एक्स माइनस क्या लिखेंगे यहाँ पे, साइन ऑफ क्या है ए माइनस बी, ए क्या है आपके पास फोर एक्स माइनस बी क्या है आपके पास में थ्री एक्स, क्योंकि इस आइडेंटिटी का यूज हमने यहाँ कर दिया है, क्योंकि प्रोडक्ट के लिए हमारे पास इंटीग्रेशन का भी कोई रूल नहीं है, उसके लिए क्या किया आपने सेपरेट कर दिया इनको, तो बाय यूजिंग द आइडेंटिटीज। अब आप इसको ऐड करते हैं यहाँ, देखिए वन बाय टू इंटीग्रेशन ये आ जाएगा आपका सेवन एक्स माइनस ये आ जाएगा आपका साइन एक्स, क्योंकि फोर प्लस थ्री हो जाएगा सेवन, फोर माइनस थ्री हो जाएगा भाई एक्स, ये आएगा डी एक्स। अब इसका इंटीग्रेशन लिखते हैं वन बाय टू, ये तो बाहर है, ये आपके पास साइन है, क्या होता है साइन का माइनस, क्योंकि साइन का आपने डायरेक्ट इंटीग्रेशन पता है क्या होता है, माइनस कोस सेवन एक्स, और जो एक्स का कोफिशिएंट है सेवन उससे आप डिवाइड करते हैं, या यूँ कह सकते हैं इसका जो डेरिवेटिव है एंगल का उससे डिवाइड किया जाएगा, तो साइन का हो जाएगा माइनस कोस सेवन एक्स और बाय जाएगा सेवन। यहाँ भी माइनस साइन का क्या लिखेंगे आप, माइनस कोस, क्या लिखेंगे माइनस कोस, दोनों सेम है, ये भी माइनस कोस ये भी माइनस कोस, बस यहाँ एंगल सेवन था तो बाई सेवन आया, यहाँ एक्स है तो एक्स ही रहेगा और प्लस में सी रहेगा। अब यहाँ से इसको सिंपल करके लिखते हैं, वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus one by fourteen cos ये रहेगा आपका सेवन एक्स माइनस माइनस हो जाएगा plus one by two and cos x plus c. काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आइडेंटिटीज़ का यूज़ करके इसको आपने इंटीग्रेट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है question number eight, integration one minus cos x divide by one plus cos x d x.
इसमें क्या करेंगे, दोनों की दोनों आइडेंटिटीज हैं, वन माइनस कोस एक्स भी और one plus cos x. Identity तो आपके पास ये होती है one minus cos two x की, तो उसके लिए जो आइडेंटिटी यूज़ करते हैं आप कि बताएंगे क्या होती है, इलेवेंथ में पढ़ी हुई है, टू साइन स्क्वायर एक्स। और जो प्लस के लिए आइडेंटिटी पड़ी हुई है वो आपके लिए हो जाती है टू कोस स्क्वायर एक्स। ये आइडेंटिटी पड़ी हुई है, दोनों की दोनों आइडेंटिटीज को यहाँ यूज करेंगे आप। वन माइनस में वन माइनस कोस एक्स, इसके लिए आइडेंटिटी होती है आपकी two sine square x by two, क्योंकि जो एंगल है उसका आप करेंगे। यहाँ भी प्लस के लिए प्लस की आइडेंटिटी लगाएंगे, two cos square x by two d x, क्योंकि दोनों ही आइडेंटिटी लगाई हैं। यहाँ टू एक्स एंगल है तो एक्स हो जाएगा, एक्स यहाँ एंगल है तो एक्स बाई टू हो जाएगा, टू से टू कैंसिल। अब मुझे बताएंगे यहाँ पे हमने आइडेंटिटी पढ़ी है साइन बाय में कोस, क्या पढ़ा हुआ है छोटी क्लासेस में, साइन एक्स बाय में कोस एक्स। बताइए क्या होता है sine x by cos x, इसको लिख दिया जाता है टेंजेंट एक्स। तो यहाँ भी साइन बाय कोस है, ये हो जाएगा आपका टेंजेंट एक्स बाय टू, और क्या था साथ में स्क्वायर, तो ये भी हो जाएगा टेन स्क्वायर, और ये हो जाएगा डी एक्स। अब टेन स्क्वायर का भी इंटीग्रेशन नहीं होता हमारे पास, इसको चेंज करेंगे फिर आइडेंटिटी के अंदर, आपने पढ़ा हुआ है टेंजेंट स्क्वायर एक्स, इसको क्या लिखते हैं आप, secant square x minus one, ये आइडेंटिटी में चेंज करेंगे, इसको लिख दिया जाएगा secant square x by two minus one, क्योंकि जो टेन स्क्वायर होता है वो हो जाएगा secant square minus one, change कर दिया हमने, टेंथ में पढ़ा हुआ था इस तरह की आइडेंटिटी। अब इसमें सीकेंट स्क्वायर का आपको डायरेक्ट इंटीग्रेशन आता है, क्या होता है सीकेंट स्क्वायर का, वो होता है आपका टेंजेंट एक्स बाय टू, और जो एक्स बाय टू है एंगल उसका डेरिवेटिव होता है वन बाय टू, उससे हम इसको डिवाइड करेंगे, और वन कांस्टेंट के लिए साथ में एक्स आ जाता तो ये हो जाएगा एक्स प्लस में सी। अब इसको लिखा जाएगा आपका वन बाय टू को रेसिप्रोकल करेंगे तो टू इंटू में tangent x by two minus x plus c. ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी टाइम आता है, तो इसको भी टू से थ्री टाइम्स करके देखें, इजीली से हो जाएगा। आइडेंटिटी का साथ के साथ यूज करें और याद रखें। Thank you.